इस तस्वीर को एक बार ध्यान से देख लीजिए, कुछ याद आया? आज इसे देखकर दोबारा शर्म में डूब मरने का वक्त आ गया है। और ये बात मैं यूं ही नहीं कह रहा हूं, आपको एक दूसरी तस्वीर दिखाऊंगा जिसे देखकर आप खुद सोच में पड़ जाएंगे कि इस देश में क्या-क्या हो रहा है। 2019 का लोकसभा चुनाव तो आपको याद ही होगा। 40 जवानों की शहादत के बाद पूरा देश राष्ट्रवाद की सुनामी में एक तरफ बह गया था। मगर आज एक तस्वीर आपको दिखाने जा रहा हूं जिसके बाद आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। और इस तस्वीर को शेयर करते हुए मशहूर पत्रकार Ravish Kumar ने क्या टिप्पणी की है उस पर भी बात करेंगे। मोदी सरकार के 9 साल पूरे होने पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने कुछ बड़ी बातें कही हैं, उनकी बातों पर हम विशेष वाला विश्लेषण भी देंगे, बहुत ध्यान से सुनिएगा। मगर हाँ, बातें चिंतन और चिंता करने वाली हैं, विचारने वाली हैं, फिर भी यदि हंसी आए तो हंसिएगा अपने रिस्क पर। ये बात मैंने कई बार बता दिया है। किसी की भावना आहत हो गई तो हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है। मशहूर फिल्म अभिनेता नसीरुद्दीन शाह ने मुस्लिमों के खिलाफ नफरत पर विशेष टिप्पणी की है, इस पर भी बात करेंगे। वहीं 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर विपक्ष की रणनीति एक कदम आगे बढ़ चुकी है। इस फार्मूले पर जिस तरीके से विपक्ष एकजुट हो रहा है, यदि ऐसा हो गया तो यकीन मानिए 2024 में पूरी कहानी उलट पुलट हो जाएगी। इन सभी मुद्दों पर विस्तार से बातचीत शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि यदि आप हमें पहली बार देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को फॉलो और लाइक कर लीजिए, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करके घंटा बजा दीजिएगा, वहीं बगल में ज्वाइन का बटन भी है, जल्द से जल्द हमारे चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। देश को गोदी मीडिया के जहरीले प्रकोप से बचाने और आम आदमी की आवाज़ को बुलंद करने में हो सके तो हमारे सहायक बनिए। इस क्यूआर कोड या फिर मोबाइल नंबर का प्रयोग करते हुए हमें आर्थिक रूप से मजबूत करने का प्रयास जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। सबसे पहले कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के पुत्र प्रियांक खड़गे की बात कर लेते हैं। सोशल मीडिया पर इनका एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें ये पूछ रहे हैं कि नेताओं के बच्चे भगवा साल क्यों नहीं ओढ़ते, नेताओं के बच्चे धर्म रक्षा और गौरक्षा के लिए सड़क पर क्यों नहीं आते, नेताओं के बच्चे गौमूत्र क्यों नहीं पीते, गोबर क्यों नहीं खाते। जाके इन नेताओं से पूछिए, आप भी पूछ लीजिए। अपने अभिनय के दम पर दर्शकों के दिलों पर राज करने वाले अभिनेता नसीरुद्दीन शाह ने इंडियन एक्सप्रेस से बातचीत करते हुए काफ़ी गंभीर बातें कही हैं और देश के वर्तमान परिस्थितियों पर चिंता व्यक्त की है। उन्होंने कहा है कि कला के माध्यम से इस्लाम के प्रति नफरत निर्विवाद रूप से जनता के बीच पहुंचाई जा रही है, ठेली जा रही है, यह काफ़ी चिंताजनक है। उन्होंने ये भी कहा कि इस्लामोफोबिया को बेहद चतुराई से टैप किया जा रहा है और अब तो ये फैशनेबल हो चुका है। शायद नसीरुद्दीन शाह का इशारा कश्मीर फाइल और केरला स्टोरी जैसी कथित इस्लामोफोबिक और विवादित फिल्मों की तरफ था। उन्होंने कहा कि ये वाकई चिंताजनक समय है। पढ़े लिखे लोगों में भी मुसलमानों के प्रति नफरत करना आजकल फैशन बन गया है। सत्ताधारी दल यानी बीजेपी ने इस तंत्र का दोहन किया है, जो कि धर्मनिरपेक्ष देश के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। अब पहले चर्चा कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ द्वारा कही गई बातों की। इसके बाद आपको वो महत्वपूर्ण तस्वीर दिखाएंगे जिसे देखकर आप शर्म से पानी पानी हो जाएंगे। मोदी सरकार के 9 साल पूरे होने पर यूपी के मुख्यमंत्री ने ढेर सारी उपलब्धियां गिनाते हुए और अपनी ही पार्टी की सरकार की भरपूर तारीफ करते हुए तारीफों के पुल बांधे हैं। आइए एक नजर उस पुल के नीचे डालते हैं कि असलियत क्या है। यूपी के मुख्यमंत्री ने कहा कि आज कोई भारत को टेढ़ी नजर से नहीं देख सकता, सीमाएं सुरक्षित हैं, आतंकवाद नस्लवाद पर शिकंजा कसा है। बहुत ज्यादा डिटेल में न जाते हुए मैं सिर्फ 2-3 स्क्रीनशॉट आपको दिखाना चाहता हूं।
सबसे ताजा वाला ये देख लीजिए, जम्मू कश्मीर में आतंकी हमले में पांच जवान शहीद, इस खबर को भी देख लीजिए। पंद्रह दिन में सेना के दस जवान शहीद। चौबीस अप्रैल की ये खबर भी देख लीजिए, कश्मीर के बाद जम्मू के राजौरी और पुंछ में बढ़ रहे आतंकी हमले, दो साल में दस मामले सामने आए। मगर फिर भी किस मुंह से कहा जा रहा है कि आतंकवाद पर शिकंजा कसा है। आतंकवाद पर कितना शिकंजा कसा ये तो आपने देख ही लिया, हाल फिलहाल की घटनाएं देख लिया, पुराना वाला सब छोड़ दीजिए। अब नक्सलवाद पर कितना शिकंजा कसा है वो भी देख लीजिए। छब्बीस अप्रैल दो हज़ार तेईस की इस खबर को देखिए, ध्यान से देखिए, नक्सली हमले में दस जवान शहीद, छब्बीस अप्रैल कब था गिन लीजिए। इस हमले में एक ड्राइवर की भी जान चली गई। और जहां तक बात है कि भारत को कोई टेढ़ी नजर से नहीं देख सकता है, तो इस तरह की तमाम खबरें आती रही हैं कि चीन ने भारतीय जमीन पर अपने गांव बसा लिए हैं, अपना टेंट लगा लिया है। भारत की सेना जहां तक पहले पेट्रोलिंग करती थी अब वहां तक नहीं पहुंच पाती है। इस तरह की तमाम सारी खबरें आती रहीं। हालांकि मोदी सरकार ने हमेशा इन खबरों से इनकार किया, लेकिन इनकार करते वक्त चीन का नाम लेने की हिम्मत नहीं हुई। जबकि अरुणाचल प्रदेश को लेकर खुद बीजेपी सांसद ने ही मोदी सरकार को आगाह किया था कि चीन यहां घुसपैठ कर रहा है, हमारी जमीनों पर कब्जा कर रहा है, संभवतः ये बातें भी कही गई थी। मगर फिर भी यदि आप खुद ही खुद की पीठ थपथपाना चाहें तो कौन रोक सकता है। ऊपर से जब गोदी मीडिया का साथ हो वाहवाही करने के लिए, ढोल बजाने के लिए, तब तो कोई दिक्कतें नहीं है। यूपी के मुख्यमंत्री ने कहा कि आयुष्मान भारत योजना के तहत पचास करोड़ लोगों को फायदा हुआ है। भारत की अनुमानित आबादी एक सौ चालीस करोड़ बताई जाती है, यानी कि मोटा मोटी समझ लीजिए तो हर तीन में से एक व्यक्ति को आयुष्मान योजना का लाभ मिला होना चाहिए। अब आप एक काम करिए, अपने आसपास आप जितने भी लोगों को जानते हैं, दस बीस पचास, उन सबको फोन करके पूछ लीजिए कि क्या उन्होंने आयुष्मान भारत योजना का लाभ लिया है। मुख्यमंत्री द्वारा यह भी कहा गया कि उत्तर प्रदेश के एक करोड़ पचहत्तर लाख उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को लाभ मिला, जबकि इस योजना की हकीकत यदि जाननी है तो उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों के घर में जाकर देखिए। बेचारा सिलेंडरवा कोने में पड़ा पड़ा धूल फांक रहा है। ज्यादातर लाभार्थी लगभग बारह सौ रुपए में सिलेंडर खरीदने में सक्षम नहीं है, उनकी औकात से बाहर की बात है। दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव के दौरान हमने दिखाया था कि गांव की महिलाएं किस कदर सिलेंडर को कोस रही थी, कह रही थी कि बोल दीजिए ऊपर वाले से, या तो सिलेंडर सस्ता करे या फिर उठाकर ले जाए, फालतू में हमारे जगह घर में जगह छेक कर बैठा है। उज्ज्वला योजना की हकीकत जाननी है तो देश के गरीब परिवारों के बीच जाना होगा। सवाल यह है कि यदि राजस्थान की सरकार, कांग्रेस की सरकारें पाँच सौ रुपए में सिलेंडर दे सकती हैं तो फिर क्या उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ये काम नहीं कर सकते? सोच कर देखिए, यदि यूपी के मुख्यमंत्री ने पाँच सौ रुपए में सिलेंडर देना शुरू कर दिया तो यूपी की गरीब जनता कितनी खुश हो जाएगी। वैसे इसकी उम्मीद दूर दूर तक नजर नहीं आती है, क्योंकि दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव के दौरान ये वादा किया गया था कि होली और दीपावली पर मुफ्त सिलेंडर दिया जाएगा, लेकिन अभी तक कोई अता पता नहीं चला। होलियो बीत गई, दिवाली भी गुजर गई। बताया गया कि कृषि से लेकर नारी सशक्तिकरण हो या फिर युवा पीढ़ी को आगे बढ़ाने का काम हो, ये सब कुछ नौ साल में जबरदस्त तरीके से हुआ है। नारी सशक्तिकरण सुन के तो वाकई हंसी आ रही है और हंसी से ज्यादा शर्म आ रही है। नारी सशक्तिकरण का नमूना तो कल दिल्ली की सड़कों पर बहुत ज़बरदस्त तरीके से दिखा है।
इतिहास बन गया कि मेडल लेकर आने पर जो प्रधानमंत्री बेटियों के साथ फोटो खिंचवाते हैं, वीडियो बनाते हैं, कहते हैं कि मेरे घर के हैं ये सब, उन्हीं बेटियों को जब न्याय दिलाने की बात आती है तो दिल्ली की सड़कों पर उन्हें रौंद दिया जाता है। बीजेपी के जिस सांसद बृजभूषण शरण सिंह पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगा, उस पर एफआईआर कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ता है, लेकिन वही दिल्ली पुलिस पहलवानों पर सात घंटे के भीतर एफआईआर दर्ज कर लेती है, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट की जरूरत नहीं पड़ती है। बार बार यह भी बात दोहराई जाती है कि भारत दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं में पांचवें स्थान पर पहुंच गया है, मगर सवाल यह है कि गरीबी और अमीरी के बीच फर्क इतना ज्यादा क्यों बढ़ रहा है? क्यों गरीब और गरीब होता जा रहा है, अमीर दिन दुनी रात चौगुनी गति से अमीर होते जा रहे हैं? जिस लॉकडाउन के दौरान देश के करोड़ों लोग भूखमरी के कगार पर पहुंच गए, उसी दौरान देश के बड़े बड़े धन्ना सेठ प्रति सेकंड लाखों करोड़ों रुपए कैसे कमा रहे थे और देश भूखमरी के कगार पर पहुंच रहा था, इस बात की तस्दीक खुद केंद्र सरकार ही करती है, भाजपा सरकार ही करती है। वो कहती है कि उन्होंने देश के 80 करोड़ लोगों को मुफ्त राशन दिया है। इसी तरह की तमाम सारी बातें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने कही। यदि सबका एनालिसिस करके सच सामने रखा जाने लगे तो घंटों बीत जाएंगे। ये वक्त वाकई चिंताजनक है जब झूठ की सुनामी इस कदर आ रही है कि उन्हें संभाल पाना मुश्किल होता जा रहा है। यूपी के मुख्यमंत्री ने पापुआ न्यू गिनी के प्रधानमंत्री द्वारा PM Modi के पैर छुए जाने का भी जिक्र किया और इसे अभूतपूर्व बताया। अच्छी बात है, देश को सम्मान मिले, देश के प्रधानमंत्री को सम्मान मिले, इससे बेहतर क्या हो सकता है। मगर क्या यही विदेशी यात्राओं का भारत के प्रति लाभ मान लिया जाए? हाल ही में एक तस्वीर ये भी आई थी जहां PM Modi को पिछली कतार में खड़ा कर दिया गया था। इस तस्वीर के बारे में क्या कहा जाए? क्या इसे भारत का अपमान मान लिया जाए? अब सबसे पहले आपको वो तस्वीर दिखा लेते हैं जो पूरे भारत के लिए शर्मनाक और चिंताजनक होनी चाहिए। याद करिए, साल 2019 के लोकसभा चुनाव के ठीक पहले पुलवामा की घटना होती है। हमारे देश के 40 जवान उस घटना में शहीद हो जाते हैं। इसके बाद पूरे देश में लोकसभा चुनाव का मूड ही बदल गया। राष्ट्रवाद का ऐसा नशा चढ़ा कि बीजेपी 300 पार कर गई। मगर इस हमले के तुरंत बाद उस वक्त के जम्मू कश्मीर के राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने यह सवाल उठाया था कि 40 जवानों की शहादत सरकार की लापरवाही से हुई है। हाल ही में वरिष्ठ पत्रकार करण थापर को दिए गए इंटरव्यू में सत्यपाल मलिक ने कहा कि यदि उस वक्त के गृह मंत्रालय ने सीआरपीएफ के जवानों को जहाज दे दिया होता तो हमारे जवान जिंदा रहते। ये जो 40 जवानों की शहादत हुई ये सिर्फ और सिर्फ मोदी सरकार की लापरवाही से हुई है। सत्यपाल मलिक ने यह भी कहा कि जब उन्होंने PM Modi से बताया कि ये हमारी लापरवाही से हुआ, तब PM Modi ने कहा कि तुम चुप रहो, इस बारे में कुछ मत बोलना। अब आप कल्पना करके देखिए, हमारे देश की सरकार अपने ही जवानों को 5 हवाई जहाज नहीं दे पाई, मगर जय हिंद बोलते हुए इस तस्वीर को देख लीजिए। देखिए ध्यान से, नई संसद के उद्घाटन कार्यक्रम में जाने के लिए एक मठाधीश को मोदी सरकार ने चार्टर्ड प्लेन दिया था। ये वही मोदी सरकार है जिसने देश के जवानों के लिए जहाज देने से इनकार कर दिया था या फिर पत्रों पर कोई जवाब ही नहीं दिया। विरोध इस बात का बिल्कुल नहीं है कि एक मठाधीश को चार्टर्ड प्लेन दिया जाना चाहिए कि नहीं। सवाल यह है कि जवानों को जहाज क्यों नहीं दिया गया? क्या हमारे देश की सरकार के पास जहाज की कमी थी या फिर पैसे की कमी थी? किस बात की कमी थी जो हमारे चालीस जवानों को शहीद होने के लिए छोड़ दिया गया? ट्विटर पर बसंत राज ने इस तस्वीर को शेयर करते हुए लिखा है कि जिस मोदी सरकार ने जवानों के लिए जहाज देने से मना कर दिया, चालीस जवान शहीद हो गए, उसी मोदी सरकार ने मठ के मुखिया को चार्टर्ड प्लेन से बुलाया है। इस तस्वीर को शेयर करते हुए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार विजेता Ravish Kumar ने लिखा है, प्रधानमंत्री जब सवालों के जवाब नहीं दे पाते हैं तो धर्म की आड़ लेने लगते हैं ताकि लगे कि वो पूजा पाठ में बिजी हैं। कल प्रधानमंत्री निवास में तमिलनाडु से अधिगम मठ के और अन्य संतों को एक विशेष विमान से दिल्ली लाया गया, जबकि सेंगोल के प्रचार वीडियो में अपुष्ट दावा है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में विशेष विमान से सेंगोल दिल्ली लाया गया। पूरी चर्चा एक सेंगोल के आसपास सिमट गई है। इसे लेकर इतने सारे अप्रमाणिक, अर्धप्रमाणिक दावे किए गए हैं कि आप साल भर उन तथ्यों की जांच करते ही रह जाएंगे और ये लोग कुछ भी बोलकर निकल जाएंगे। मैंने कई बार कहा है कि झूठ की जबान बड़ी लंबी होती है। झूठ बोलना बड़ा आसान काम है, झूठ गढ़ना भी बहुत आसान है। आप किसी मुद्दे को लेकर हजारों लाखों झूठ गढ़ सकते हैं, मगर उस झूठ को पकड़ना, उसकी जांच करना बेहद कठिन कार्य होता जा रहा है। क्या ये सवाल नहीं होना चाहिए कि पुलवामा हमले की जांच क्यों नहीं हुई और जवानों को जहाज क्यों नहीं दिया गया? सवाल है कि क्या धर्म की आड़ में ये सब कुछ छुपाया जा सकता है और जनता सब कुछ भूल जाएगी? 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर विपक्षी एकता को मजबूत करने के लिए लगातार प्रयास चल रहे हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से लेकर पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी तक विपक्ष को एकजुट करने में लगे हुए हैं। 12 जून को पटना में एक बैठक बुलाई गई है। जदयू के वरिष्ठ नेता केसी त्यागी ने एनडीटीवी से कहा है कि इस विपक्षी दलों की बैठक में करीब दो दर्जन पार्टियों को न्योता दिया गया है। लगभग छह गैर बीजेपी और गैर कांग्रेस पार्टियां हैं जो कांग्रेस के साथ सहज नहीं है, लेकिन उन्हें भी बैठक में न्योता दिया गया है। केसी त्यागी ने यह भी कहा कि दुश्मन को कभी कमजोर नहीं समझना चाहिए और फिर बीजेपी के साथ तो हमने काम किया है, इस आधार पर हम कह सकते हैं कि हमें भाजपा को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए, हमें बेहद मजबूती के साथ आगे बढ़ना होगा। जेडीयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता ने कहा है कि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले हो रही इस बैठक में नीतीश कुमार का जो फार्मूला है, यानी बीजेपी के उम्मीदवारों के खिलाफ विपक्ष की तरफ से एक साझा उम्मीदवार उतारने पर उस पर चर्चा होगी। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने नीतीश कुमार के साथ हुई बैठक में इस पर मुहर लगा दी है और कांग्रेस का शीर्ष नेतृत्व भी इस फार्मूले पर पूरी तरह से तैयार है। इस बात की चर्चा लगातार हो रही है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में यदि वन टू वन फाइट हुई तो बीजेपी को बड़ा वाला झटका लग सकता है, क्योंकि 2019 के लोकसभा चुनाव के प्रचंड लहर होने के बावजूद भारतीय जनता पार्टी को मात्र सैंतीस फीसदी वोट ही मिले थे। विपक्ष के पास उस वक्त भी तिरसठ प्रतिशत वोट था। अब देखना यह है कि विपक्ष अपनी मजबूती किस तरीके से बनाए रखता है। वहीं पिछले दिनों बीजेपी के वरिष्ठ नेता और चार राज्यों के राज्यपाल रहे सत्यपाल मलिक ने कहा कि यदि इस बार देश की जनता ने बीजेपी को नहीं हराया तो फिर आगे शायद चुनाव ही न हो, यानी कि वोट देने का मौका ही नहीं मिले, क्योंकि प्रधानमंत्री कह देंगे कि बार बार हम ही जीत रहे हैं तो फिर चुनाव में पैसा खर्च करने की क्या जरूरत है। बहरहाल वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइएगा। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।